यू तो बहुत से रास्ते है, मुझ तक पहुचने के पर राहे मुखोबत से आना, हासला कम पड़ेगा दोस्तों, आज का मेरा विशे है, हिंदी शायरी याने की बस नशा ही नशा रहता है, जाम ही जाम रहता है हर एक शायर की शायरी आलकोहॉलिक रहती है, कितनी भी माइड हो, लेकिन असर भरपुर रहता है क्या बाद, क्या कहते हो, बिलकुल, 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 तो दोस्तों, आज का मेरा विशे है, जी हिंदी शायरी, आहाहा, इशाद, इशाद यू तो बहुत से रास्ते है, मुझ तक पहुचने के पर राहे मुहोबद से आना, राहे मुहोबद से आना, फासला कम पड़ेगा आगे सुनिए, बेस्ट से बेस्ट शायरी दोस्तों, आपके सामने लाने की मेरी पूरी कोशिश रहती है, समझे, जी, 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 एक शर्त पर खेलूंगा, ये प्यार की बाजी, एक शर्त पर खेलूंगा, ये प्यार की बाजी, एक शर्त पर खेलूंगा, यह प्यार की बाजी, क्या बात है, क्या बात है, मैं जीतू, मैं जीतू, तो तुझे पाऊं, मैं जीतू, तो तुझे पाऊं, क्या बाद है? और मैं हारू, तो एक शर्ट पर खेलूँगा ये प्यार की बाजी, मैं जीतू, तो तुझे पाऊं, और मैं हारू, तो तेरा हो जाऊं, किसी भी हाल में जीतना है, किसी भी हाल में जीतना चाहता हूं, एक शर्ट पर खेलूँगा ये प्यार की बाजी, कतल भी आप करे, खातिल भी आप हो, और इल्जाम हमारे पर हो, क्या बात है? मैं जीतू, तो तुझे पाऊं, और हारू, तो तेरा हो जाऊं, तेरा हो जाऊं, आगे सुनिये, फर्माईए, फूचते थे ना कितना प्यार है हमें तुम से, पूचते थे ना कितना प्यार है हमें तुम से, लो गिनलो बुन्दे बारिश की, पूचते थे ना कितना प्यार है हमें तुम से, तो लो गिनलो बारिश की बुन्दे, प्रे थोड़ा तो बाज भी बात करो, इतनी बुन्दे गिरने गिनने जाऊंगा, तो मेरी उम्बर निकल जाएगी, मुझको इतने, दोस्तों ये शायरी तो आप लोट पोट हो जाओंगे, इतनी खुपसूरत है, मैं हसी नहीं कहती, हस के लोट पोट नहीं, दिल के आर पार, दिल के आर पार, दिल में बस जाएगी आपके, जरूर सुनिये, मुझको इतने से, कितने, इतने से काम पर रख लो, मुझको इतने से काम पर रख लो, कौन से काम पर भई, जब भी सीने पर जूलता लॉकेट, मुझको इतने से काम पर रख लो, जब भी सीने पर जूलता लॉकेट, उल्टा हो जावे, तो मैं हाथों से, सीधा करता रहूं, कैसी लगी, अब ये सीधा है क्यों उल्टा है ये आदमी, मुझे इतने से काम पर रख लो, जब सीने पर जूलता हुआ लॉकेट, उल्टा वो जाए, तो मैं सीधा करता रहूं, वावा वावा ये काम के लिए बंदा हाजीर है आग लगा दी आग लगा दी पता नहीं कैसी दुनिया है पता नहीं कैसी दुनिया है कि हम है लापता यहां यहां इस दुनिया में बुरे लोगों को मौका पता नहीं कैसी दुनिया है कि बुरे लोगों को मौका और अच्छे लोगों को धोका मिलता है धोका मिलता है अब यही तो यही तो शराब की खुमी है कि पता नहीं कैसी है दुनिया है यहां बुरे लोगों को मौका और अच्छे लोगों को धोका मिलता है मैं एक बात फर्माता हूं इस बात फर्माता हूं जरूर कि पुरा गिलास पुरा पेमाना हमने गले में उतार दिया नशा चड़ गया और ये जो कमवक्त शिशा था यह तो जो गलास था सारा उसको तो इभी बारब ने चुमते नहीं देखा अब इसको क्यों नशा होता हमें क्यों नशा हो गया अब ये तो पूरी जिन्दगी सब को परॉस्ती है जिस गलास में इनका कहना है कि नशे की चीज है उसको नशा नहीं चड़ता जी और हमें थोड़ी सी पीदी जैसे भी अंदर जाता है जूमने लगते हैं नशा चड़ जाता है अच्छा आगे सुमिये बिल्कुल फरमाईए इश्क तो बातों से ही होता है जनाव इश्क तो बातों से ही होता है जनाव शकल देखकर तो शादियां हुआ करती है इश्क तो बातों से ही होता है जनाव शकल देखकर तो सिर्फ शादियां होती है कोई रूह का तलबगार मिले तो हम भी महुबत कर ले कोई रूह का तलबगार मिले तो हम भी महुबत कर ले यहां दिल तो महुबत मिलते है यहां दिल तो बहुबत मिलते है पर कोई रूह का तलबगार तो मिले हम भी महुबत कर ले यहां दिल तो बहुबत मिलते है पर दिल से कोई नहीं मिलता दिल से कोई नहीं मिलता दिल तो बहुबत मिलते है यहां ले के कहना यह है पर दिल से कोई नहीं मिलता कहना ये है इनका कि ये तो यू तो भीड बहुत लगी है लेकिन इस भीड में भी हम तो अकेले ही है अच्छा सुनिये अरे ये तो क्या चीज है मज़ा आ जाएगा आपको भी जुमके से कह दो जुमके से कह दो गालों को चूमना छोड़ दे जुमके से कह दो गालों को चूमना छोड़ दे इश्क रुस्वा हुआ जुमके से कह दो गालों को चूमना छोड़ दे यदि इश्क रुस्वा हुआ तो हजारों कतल होंगे क्या बात है इश्क रुस्वा हुआ तो हजारों कतल होंगे अपनी पीठ से निकले खंजरों को जब गिना मैंने अपनी पीठ से निकले खंजरों को जब गिना मैंने ठीक उतने ही निकले कितने अपनी पीठ से निकले खंजरों को जब गिना मैंने ठीक उतने ही निकले जितनों को हमने गले लगाया थे ओ माई गौड क्या बात है क्या बात है शायद का कहना है कि जितनों को आप गले लगाते हों जितने अपने है, वही हमें दर्द देते हैं, कतल भी करते हैं, इसलिए आप कितने भी संबल के गले लगाओ किसी को, कतल तो जरूर होना है, और मुह में उफ तक नहीं होती, इनकी जबा पे मुबत होती है, और दर्द दूसरे को देखे जाते हैं, सुनिये, फर्माईए, निंद के भी बड़े अजीब नखरे है, वहाँ, बहुत अफला तुम शेर है जनाब, निंद के भी बड़े अजीब नखरे हैं, कौन से नखरे, कौन से नखरे ये सब ने महसूस किया है, हर एक व्यक्ति नहीं, निंद के भी बड़े अजीब नखरे है, जब आती है, निंद जब आती है, तो सब कुछ बुला देती है, निंद के भी बड़े अजीब नखरे है, जब आती है, तो सब कुछ बुला देती है, और जब नहीं आती, तो सब कुछ याद दिला देती है, क्या बात है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, चोटी से चोटे किस्से, और बड़े से बड़े हाद से, हर एक चीज याद दिलाती है, जब निंद नहीं आती, तो दोस्तों, निंद के भी बड़े नखरे है, जब आती है, तो सब कुछ बुला देती है, और जब नहीं आती, तो सब याद दिला देती है, मुहबत और बारिश का एक ही रिष्टा है, मुहबत और बारिश का एक ही रिष्टा है, दोनों उम्रे तो बेशुमार बरस्ते हैं, मुहबत और बारिश का एक ही रिष्टा है, दोनों उम्रे तो बहुत बरस्ते हैं, जी, मैं उनकी हूँ, ये राज वो जान गए है, दोस्तों, मैं उनकी हूँ, ये राज वो जान गए है, लेकिन वो किसके है, ये सवाल हमें सोने नहीं देटा, मैं उनकी हूँ, ये राज वो जान गए है, लेकिन वो किसके है, ये सवाल, मुझे सोने नहीं देटा, किस आहां, अभी ये सुनिया, तारीफिक काविन है, दोस्तों, किसी ने मुझसे कहा, तुमारी आँखे, बहुत खुब सी लगए, ये, किसी ने मुझसे कहा, तुमारी आँखे, बहुत खुब सी लगए, मैंने भी हस के जवाब दिया, मैंने भी हस के जवाब दिया, ये, दोस्तों, ये भी नशा करती है, किसी के इंतजार का, इस लिए वो नशेली है, किसी ने मुझसे कहा, तुमारी आँखे, बहुत खुब सुर्फ है, ये भी नशा करती है, मैंने भी हस कर कहा, ये नशा करती है, किसी के इंतजार, के इंतजार का, तेरे हुसन को, पर्दे की जरूरत की क्या है, तेरे हुसन को पर्दे की जरूरत की क्या है, कोन होश में रहता है, तुझे देखने के बाद, बस अभी एक अंती मुशेर ऐसा है दोस्तों, ला जवाब, ला जवाब, कि आप सुन के, खड़े हो जाओगे, इर्शाद, इर्शाद, खुश्बू आ रही है कहीं से, खुश्बू आ रही है कहीं से, ताजे गुलाब की, ताजे गुलाब की, खुश्बू आ रही है कहीं से, ताजे गुलाब की, जी, मैं चाहती हूँ आपरी अंदाजा लगाए कि आगे की लाइन क्या होगी खुश्मू आ रही है ताजे गुलाब की शायद खिड़की खुली रह गई होगी उनके मकान की खिड़की खुली रह गई होगी उनके मकान की खुश्मू आ रही है ताजे गुलाब की खिड़की खुली रह गई होगी उनके मकान की